भार्टिय रक्षा पंदन या रखडी या राखी या सनुने ये जो सावन का पुर्ण मासी जब भी साल में आता है हमारे घर में एक चर्चा लेके आता था दरसल जो मेरी बड़ी भेने थी वो कहती थी तू करेगा हमारी रक्षा तो उनका एक वेंग होता था और वो हसती थी काफी क्योंकि मैं छोटा था और वो उमर में मुझसे बड़ी थी तो जहर सी बात है मैं उनकी क्या रक्षा करूँगा और क्या नहीं करूँगा जिनको प्रोटेक्शन चाहिए। पूरी तरह से मुस्तैद होती हैं वो तो अच्छे अच्छे आदमी की रक्षा कर दें उनकी रक्षा कौन करेगा तो ये बात हमारे घर में चर्चा का विशा रहती थी क्योंकि रक्षवंदन तो हमारे हां होता नहीं था मगर चुकि उस दिन सारे काम धाम बंद रहते थे सार लोग अपना रंगरलिया मनाते रहे थे मगर ये चर्चा हर साल हमारे होती रहती थी कि महिलाएं भारत में मांसिक रूप से हर साल इतनी कमजोर क्यों की जाती हैं कि हर साल उनको रक्षा का एक एग्रिमेंट सुरक्षा का एक एग्रिमेंट प्रोटेक्शन का एक तो एक agreement हो गया भाई तुम मेरी रक्षा करना मैं बहुत कमजोर हूँ तो हर साल ये जो एक agreement होता है खास थोड़ से बहन और भाई के बीच में जो agreement या करार या एक दस्तावेज या एक समझोता होता है कि भाई तुम मेरी रक्षा करना मैं बहुत कमजोर हूँ तुमारी रक् लोगों में होता है। ये बाकी लोग नहीं करते हैं। बाकी लोग नहीं करते हैं। भारत में भी ऐसा हैं। mentor one-sided है यानि कि आज जो भाई है वह ही रक्षा करेगा और चाहे भाई दो साल का है या 200 साल का है उससे कोई मतलब नहीं है चाहे बहन 100 साल की है चाहे बहन एक महीने की है बहन की रक्षा चाहे वो कितनी बड़ी है वो छोटा सा भाई भी करेगा ये अनुबंद का करार का एक हिस्सा है जो हमारे घर में चर्चा का और हासी का विसे बनता था अरे मैं छोटा था दरसल मेरी बहने बड़ी थी वो मेरा स्कूल में एडिमिशन करा के आई माश्टर के जिसा के वार वो ज़ड़के लड़के आई के वार उन्होंने मेरी प्रोटेक्शन की के एक वार मैं जूले से गर गिया उन्होंने मुझे उठा के वो हस्पिटल ले गई दवादारू मेरी करती थी हमको डेंगो हुआ तो हमेरी चोटी बेहन और बड़ी बेहन सारी मिलके सारा हमें ध्यान रखती थी पूरे परिवार का यहां तक कि मेरे फादर को भी डेंगो हुआ बड़े भाई को भी डेंगो हुआ उनकी भी सेवा उन्होंने की उनकी प्रोटेक्शन उन्होंने की तो वो हस्ती थी हमारे उपर तो करेगा हमारी सेवा, तो करेगा हमारी रक्षा, चुकि हमारे घर में माहुल बड़ा उपन था और चर्चा का था और सारा का सारा जितना भी था, वो बुद्ध की जितनी फिलोस्पी थी, क्योंकि मेरे फादर बुद्ध की फिलोस्पी को बहुत पहले से अड़ाप्ट कर पुरी दुनिया में सिश्टम नहीं है, भारत के सब लोगों में हैं, आप अगर देखेंगे तो भारत में विवने तरह के लोग रहते हैं, सभी इस कल्चर को, सभी इस एग्रीमेंट को, सभी इस दस्तावेश को, सभी इस करार को नहीं मानते और एक करार में सिर्फ एक ही दिन रक्षा लिखी हुई है आपने सिर्फ एक खाज दिन हमारी रक्षा करनी है और रक्षा के करार के बावजूद भी वो कौन से भाई है जो बहनों की हत्याएं कर रहे हैं जो बहनों से दहेज ले रहे हैं जो बहनों को पढ़ने नहीं दे रहे हैं, जो बहन के पैदा होते ही उसको एक चमच नमच उसके मुह में डाल के उसकी हत्या कर देते हैं, वो कौन से भाई हैं जो बहनों को संसद में बरावर का अधिकार आज तक नहीं दे रहे हैं, ना बरावर की सीटें देते हैं, वो कौन से भाई है जो उनको कहते हैं कि ये काम तेरे बसका नहीं है ये काम औरतों का है ये काम आग्मियों का जिन्होंने काम बाट दिये वो कौन से भाई है दरसल यहाँ पता ने चल पाता है कि जो agreement कर रहा है sign जो दस्तावेज में sign कर रहा है करार में साइन कर रहा है जो रक्षावंदन का जो धागा है जो सूत पे उसको बांध रहा है क्या वही भाई है जो बहनों के अधिकार को दबा रहा है जो बहनों को कहता है कि तुझे घर से बाहर निकल लिक जोतनी है तेरा काम सिर्फ खाना बनाने का है तेरा काम पढ़ने का नहीं है या तेरा काम ये जो काम है ये मर्दों का है ये आद्मियों का है ये तुझे नहीं करना है वह सारी दुनिया में तो जो आधी अबादी है वो कंदे से कंधा मिला के काम कर रही है भारत में इस सिति क्यों खराब है अगर ऐसी ही बात होती तो पूरी दुनिया में ये एग्रिमेंट होता कि भाई सारे जो भाई हैं वो बहनों की रक्षा करेंगे मगर बाकी दुनिया में महिलाय और पुरुस कंधा मिलाके काम कर रही है वो इंजिनियर भी है डॉक्टर भी है सेना में अफसर भी है वो जहाज भी उड़ा रही है वो डॉक्टर भी है वो दुकान भी चला रही है वो आटो मोबैल भी चला रही है रिक्सा भी चला रही है कुंफू करांटे भी है सेनमल वो काम जो सारा एक मनुस से कर सकता है वो सारे वो काम कर रही है और उससे भी ज़्यादा उनके पास एक काम होता है कि वो भाई की उत्पत्ती भी करती है यानि भाई जो पैदा होता है वो बहन के किसी ना किसी बहन के पेट से ही पैदा होता है जो मर्द पैदा होता है, जो आदमी पैदा होता है, क्योंकि आदमी को मनुष से पैदा करने की ताकत नहीं है, वो महिला के अंदर ही है, तो एक हाथ और आगे हैं, जब एक हाथ और आगे हैं, तो फिर सारा का सारा एग्रिमेंट किस तरह से, किस ने बनाया, क्यों बनाया, य क्योंकि हर साल आप जब महिलाव को ये कहते हैं कि देख हम तुसे एक रार एग्रिमेंट करते हैं हम तेरी रक्षा करेंगे तो साथ ही साथ हम ये भी कहते हैं कि तु कमजोर है उसके मन में बच्पन से ये बात डाली जाती है कि तु कमजोर है उसको मन में बच्पन से ये बात डाला है क्योंकि भारत में जो पुरानी संस्कति है जो भारत का पुराना इथिया से उसमें मार्थ प्रधान यानि कि महिला प्रधान घर रहे हैं कुल माता हैं होती थी, कुल पिता का कोई जिक्र नहीं है, भगवान बुद्ध की जितनी भी सिक्षाएं हैं, उसमें कुल माता का जिक्र है, जैसे महा माया थी, या जो परजापती गौत में थी, ये कुल माता हैं थी, कुल पिता नहीं थे सुद्धोधन, यानि के कुल पिता का जिक्र नहीं है घर में जो व्यस्था चलती थी सारी सारी वो माता ही चलाती थी और माता सारे काम करती थी जंगल के भी बाहर के भी इधर के भी उदर के भी 24 घंटे काम करती थी एक पुरुस से तीन गुना ज्यादा काम तो काम तो आज भी वो ज्यादा कर रही है बलकर अगर वो नौकी करती है तो भी और नहीं करती है तो भी मगर फिर भी हर साल उसको एक एहसास करा देते हैं कि तू कमजोर है तू कमजोर है तू कमजोर है अरे गुलाम बना रहे हो क्या उसको बारवार ये कहके कि तू कमजोर है कमजोर है कभी ये कहोना कि तू बलवान है तू तु पांच आदम्यों काम अखिले करती है, तु घर का सफाई वाली भी है, तु घर का कुक भी है, तु घर का सिकोर्टी गार्ड भी है, तु घर का मैनेजर भी है, तु घर का टीचर बच्चों को पढ़ाने वाला भी है, तु घर का पोड़क्शन भी है, तु घर का मैनेजर भी है कभी ये एहसास उसको कराओ के तो हमसे कितना ज़्यादा बड़ी है या जो इह सर्थटा जो आपकी मान सकता है दिमाग के अंदर है ये देस को हमयसा कमजोरी करती रहेगी अपनी ही नारी को अगर कमजोर होने का एहसास कराओगे तो अपनी आधी आवादी को कमजोर कर दोगे और जब अपनी आधी आवादी को कमजोर घोजित कर दोगे तो जीतोगे किस से नेपाल जैसा देश भी चाटा मारके निकल जाएगा पता नहीं चलेगा चीन और अमरीका के तो सपने भी छोड़ देना तो मिरी रक्षा कर मैं तेरी रक्षा करूँ तो बात समझ में आती है और खाली मैं तेरी रक्षा करूँ और तू कमजोर है और तू ऐसे ही बनी रहे तो आप अपनी इस्तरीयों के दिमाग में हर समय ये बात डालते हैं कि तू कमजोर है और कमजोर जब जिसके बात में दिमाग में आ जाती है उसको उटने में उसको बलवान होने में बड़ा टाइम लगता है बचपन से ही एक धागा बांद के 20-50 उपर उसके हाथ में दे के एक बरफीगा पीस दे के या कोई गिफ्ट दे के कितना बड़ा अन्याय किया जाता उसके साथ में कि उसके दिमाग में ये बात डाले जाती है कि तू कमजोर है और हम तेरी रक्षा करेंगे भाई बहन का प्यार तो समझ में आता है भाई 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 का प्यार ये कहता है कि देख भाई मैं तुस्से प्यार करती हूँ ये मैंने तुझे धागा बांदा प्यार का और जो भाई ये वो कहे कि मैं भी तुस्से ज़्यादा प्यार करता हूँ ले मैंने तेरे दो धागे बांदे तो उन्हें एक बादा मैं डबल बानता हूँ, ये तो समझ में आता है, ये तो समझ में आता है कि भेन अगर भाई के लिए एक टाइम खाना बनाए और भाई उसके लिए दो टाइम खाना बनाए तो समझ में आता है कि प्यार है, मगर भेन को ये कहते रहे हैं कि सारी जो मदा ज्यादा अच्छा दोस्त नहीं है और मैं सीधे सीधे सब जो मैं कहूँ तो वो भारत का तो दुस्मन है ही क्योंकि हमारी भारत की नारियों के दिमाग में ये बात डाल रहा है साल दर साल कि तुम कमजोर हो, तुम्हें पोर्टेक्शन की आवसकता है तुम्हें रक्षा की आवसकता है सोच ये इसके वारे में क्योंकि मेरे घर में तो ये पचास और चाले साल से लगाता सोचा जा रहा है, बताय जा रहा है सोचा आपको भी मैं बता दूँ जो मेरे घर के हालात रहे हैं धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी है आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कहीं से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका printer material भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं उसका audio change कर सकते हैं उसका video ले सकते हैं आप जैसे भी चाहें team 22 की किसी भी video का या सारी video का इस्तमाल कर सकते हैं ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे हमारा सिर्फ इतना काम होता है कि महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपका काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा share करके या इसको आगे भीज कर या इसका लिंक भेज कर या इसमें से कोई भासा बदल कर या इसको प्रिंट करकर या इसको लोड करकर या डाउनलोड करकर या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर या किसी को गिफ्ट करकर जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे पहुंचाएं धम की सेवा सबसे बड़ी सेवा है क्योंकि धम दान धम को देना सभी देने में यानि जितना भी हम किसी को देते हैं दान देते हैं उनमें सबसे बड़ा माना चाता है अगर आपको लगता है किसी वीडियो में कोई परिशानी है तो आप हमें लिख के भेज दीजिए हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे आप धम की सेवा में साहक बने धम आपको खुब लाब लाब देगा धम आपको लाब देगा आप धम को लाब देंगे ये दोनों इंटरचेंड है यही धम की प्राकरतिक नियम है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामू संगं सरेण गच्छामू धूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू धूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छामू धूतियं पी धम्ममर सरेण गच्छामू भूतियं पि नम्मं सर्णम गच्छादी, भूतियं पि सर्णम सर्णम गच्छादी, तो थियं पि बुद्धं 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 सर्णम ततियं पी धम्ममर सेनु गच्छामू